नमस्कार मेरा नाम भफतोज फोगार्ट है और आपका हमारी यूट्यूब चैनल फिजिक्स बाय भफतोज फोगार्ट में स्वागत है तो स्टुडेंट्स आज हम आपको फोटो इलेक्टिक एफेक्ट के बारे में बताएंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि फोटो इलेक्टिक एफेक्ट होता क्या है अगर हमारे पास एक मैटल सर्फेस है और इसके उपर हम एक स्वीटिबल फ्रिकेंसी की लाइट इलिमिनेट करते हैं इस पर किसकी एक स्वीटिबल फ्रिकेंसी की लाइट इसके उपर अगर हम डालें तो यहां से जो इलेक्टरोंस हैं इसके वो क्या हो जाएंगे वो एमिट हो जाएंगे यानि किसी metal surface पर अगर हम एक suitable frequency की light डालते हैं तो उसके जो electrons होते हैं वो emit हो जाते हैं यह जो electrons emit होए हैं इन्हें हम कहते हैं light generated electrons और light को हम क्या बोल देते हैं photon तो यह हो गया photon generated electrons यह जो photon generated electrons हैं इन्हें का नाम हमने रख दिया photo electrons यानि जब किसी suitable frequency की light हम किसी metal surface के उपर डालते हैं तो जो electrons हैं वो emit हो जाते हैं जिन्हें हम कहते हैं photo generated electrons या photo electrons और इस प्रोसेस को हम कहते हैं photo electric effect अब photo electric effect को जो explain किया उसमें पहला था हाज observations यह क्या था इन्होंने कहा कि हमारे पास एक metal surface है यह metal surface तो जब light इसके उपर डाली जाती है यह light डाली तो जो electron surface के उपर होते हैं यानि यह हमने मान लिया यह electron जो surface के उपर है यह क्या करेंगे energy absorb कर लेंगे यह क्या करेंगे जो positive ions थे उनका जो attraction था उसके वेश से रुके हुए थे तो यह उन्हें overcome कर देगा और surface से emit हो जाएंगे जो आजपास के environment है वहाँ पर ठीक है तो यह था हार्स observation यानि जब कोई light किसी metal surface पर डाली जाती है तो वो जो electrons होते हैं वो इतनी energy absorb कर लेते हैं कि वहाँ से emit हो जाते हैं और सका साथ जो positive ions का attraction था उसे भी वो हटा देते हैं रिमूब कर देते हैं तो यह था हार्स observation तो इसे हम किस तरह से बताएंगे कि हार्स observation में सबसे पहले क्या होती है light incident होती है पहले process में light incident on surface फिर उसके बाद जो electrons हैं वो energy absorb कर लेते हैं electrons नियर सर्फेस एब्जोर्ब एनर्जी और energy एब्जोर्ब करने के बाद क्या करते हैं वो overcome attraction of positive ions तो जो positive ions का जो attraction था material of the surface का उसे overcome कर देते हैं और escape from the surface तो यह अगला observation लिनार्ड की तरफ से किया गया इन्होंने भी photo electric effect को explain किया इसमें क्या था इन्होंने पहले experimental setup समझ लो आप यह हमारे प्लेट भी कहते हैं इसे हम एमिटर प्लेट भी बोल सकते हैं और यह ए इसे हम collector plate कहेंगे यह नेगेटिव है और यह पॉजिटिव यहाँ पर कॉमिटेटर लगा हुआ है यहाँ microampere लगा हुआ है इन्होंने एमिटर माइक्रामिटर और यहाँ पर वोल्ट मीटर है और एक बैटरी यहाँ पर connect है अब जैसे ही यहां quartz window है जैसे ही source से ठीक है यह source है किसका ultraviolet radiation का तो जैसे ही इसके उपर ultraviolet radiation डाली जाती है emitter plate के उपर तो यहां से electrons emit होने शुरू हो जाते हैं और यह emit electron जो emit हुए है यह कहा जाते हैं collector plate की तरफ तो जैसे ही ultraviolet radiation emitter plate के उपर डाले गए यहां से electron निकलने शुरू हो गए और वो सीधा positive collector plate की तरफ जाना शुरू कर दिया उन्होंने और जैसे ही electron ने flow करना शुरू किया emitter plate से collector plate की तरफ तो current flow होना शुरू हो गया अब जैसे ही ultraviolet radiation रोग दी डालनी वैसे ही current भी तुरंत रुक गया तो यह था Leonard observation कि हम जैसे ही ultraviolet radiation collector plate पर डालेंगे तो electrons emit होने शुरू हो जाएंगे collector plate की तरफ यह negative से positive की तरफ electric field की वज़े से और इसमें current flow होना शुरू हो जाएगा और जैसे ही ultraviolet radiation रोग दी जाएंगे तो current flow होना बंद हो जाएगा यह था Leonard observation तो आज हमने photoelectric effect के बारें पढ़ा और उसमें Leonard observation भी हमने देखा आज की वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए धन्यवाद